राम नौमी या हिंदु धर्व का काफी बड़ा पर्व माना गया है विश्णु ने चैत्र नवरात्री में नवमी के दिन अधर्मी रावन का सम्हार करने के लिए एवं धर्म की स्थापना के लिए राजा दश्रत और रामि कौशल्या के गर्भ से प्रिफी पर जन लिया उनके जन से पहले राजा दश्रत काफी परेशान थे बू संतान्स की चाहा रखते थे पर संतान्सुक से वंचित थे तभी उद्वा ने किसी रिश्य के कहने पर अयोध्धानगरी में अपने महर में यग्य किया। उस यग्य की प्रशाद सवरूप खीर को अपने तीन और अनियों को ग्रहन करने के लिए बोला। जिसके प्रभाव से कौशल्या समित्रा कैके ये तीन औरानिया गर्भ पती और दभी चैत्रमा में नवने के दिन प्रभुष्री राम चन्दृ का चनम हुआ प्रभुष्री राम के चनम के बार कैके के गर्प से भरत और समित्रा के गर्प से शेशनाव के अफटार लक्षमन एवं,शत्रुगन का चनम हुआ महर्शी वशिष्ट ने इंच्छा रुबालगो का नाम राम लक्षमन भरत चत्रगन रखा पूत्रों की प्राप्ती से राचा दश्रत काफी प्रसम थे अध्या में हर तरफ उत्सफ मनाया जा रहा था अपने तीनों भाईयों के साथ हस्ते खेलते राम बड़े वुए उम्र की औस तायू में उन्होंने महर्शी विश्वामित्र के गुरुकुल में प्रवेशकर धनुरविद्या के पाठ को आरंप किया थनुर विद्ध्या के साथ साथ शस्र विद्ध्या का भी ग्यान महर्शी विश्वामित्र ने राम को दिया तथा गुरु वशिष ने राम को राजपत संबालने का ग्यान और वीदों की शिक्षादी महर्शी वशिष्ट के हाथों से ही प्रभुश्री राम का राजा विशेख संपन्न हुआ